तो गौरव भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे channel beyou पे। कैसे हो आप?
बहुत ही बढ़िया मेरे भाई, मज़ा आ गया और अच्छा लगा कि मैं आपके पास आया।
अरे नहीं नहीं, ये तो हमारे लिए बड़ापन है कि आप अपना टाइम निकाल के इतनी दूर से भाई हमारे पास में आए।
हम्म। अरे भाइयों के लिए प्यार ही प्यार है भाई, कोई टेंशन नहीं।
हैं? तो जिगर के छल्लो शुरू कर देते हैं आज का podcast गौरव भाई के साथ में है।
यो जिगर के चलो हाँ करते हैं भाई।
<laughs> फेमस कर दिया काफी आपने ये।
भाई ये एक मतलब अच्छा खासा डायलॉग बन गया, लोग कनेक्ट करते हैं। जैसे अपने दोस्तों से बोला हाँ भाई जिगर के छल्ले कैसा, तो ऐसे चलते ये वायरल होता गया वर्ड ऐसे करके।
हम्म। करेक्ट। तो अभी लाइफ में क्या चल रहा है?
हम्म। भाई लाइफ में ना बस व्लॉगिंग ही है, सोते उठते व्लॉगिंग ही व्लॉगिंग और एडिटिंग, बस इसके अलावा कुछ है खास नहीं है मेरी लाइफ में अभी।
हम्म।
हम्म।
तो फुल टाइम अभी यूट्यूबिंग ही चल रही है।
फुल टाइम, फुल टाइम क्या मतलब ओवर टाइम भी यूट्यूब ही चल रहा है।
अच्छा, वो टाइम। <laughs> ग्रेट।
हम्म।
सो मैं चाहूंगा सबसे पहले जो जनता, देखो आप इंट्रोडक्शन की तो कोई ज़रूरत है नहीं, बट मैं चाहूंगा आप अपनी जर्नी यूट्यूब कहाँ से स्टार्ट हुआ, कैसे हुआ, वो थोड़ा सा एक बार जनता को बताओ।
हम्म। ठीक है, तो भाई ये मतलब अजीब सी स्टोरी है, मैंने कभी इमेजिन नहीं करा था कि मैं कभी यूट्यूब पे आऊँगा। मैं कर रहा था इंजीनियरिंग करा, मिडिल क्लास फैमिली से था ठीक ठाक। तो मेरी शुरुआत हुई बीटेक से। अब बीटेक में करता रहा मैं, स्टडीज़ में ना इतना खास नहीं था, मतलब स्कूल में अच्छा था बट कॉलेज में आते और बेकार हो गया मैं।
हम्म। हम्म।
तो फिर करते करते फाइनल ईयर आ गया, ठीक है। अब फाइनल ईयर आ गया था, मैं बैक बेंच और आठ आठ बैक है भाई मेरी, मतलब पूरे कॉलेज का रिकॉर्ड था भाई मेरे, ज़्यादा बैक ही नहीं किसी की। मैंने वही प्लेसमेंट कंपनी आई तो मेरी जॉब ही नहीं लगी। फिर मैंने यार ऐसे काम नहीं चलेगा, फिर मैंने कहा थोड़ी हायर स्टडीज़ करता हूँ, थोड़ा सीरियस होकर एम टेक वेम टेक करूँगा, बट पार्ट टाइम मेरे को कुछ जॉब करनी है। तो मैं यूट्यूब पे सर्च करता रहता कि how to earn online या थोड़े पैसे आठ दस हज़ार रुपये कमा लूँ मैं। फिर ऐसे ही देखते देखते एक यूट्यूबर की वीडियो आई, एक मुंबई का यूट्यूबर है, नाम याद नहीं आ रहा, वो भी अच्छा खासा फेमस यूट्यूबर। तो उन्होंने बोला कि भाई ऐसे वीडियोस डाल के आप पैसे कमा सकते हो। तो फिर मैंने स्टार्टिंग में ना जिम की वीडियो डाली, जिम का शौक था, जिम करते हुए इधर उधर कोई एक भी नहीं चली, एक ऐपों के रिव्यू करे नहीं चली। फिर आ, बारी आई चोर बाज़ार जाने की, मेरे पे फ़ोन नहीं था, मम्मी के फ़ोन से मैं बनाता था वीडियोस। तो मैंने कहा यार चांदनी चौक से चोर, वो चोरी का फ़ोन होता है ना, वो चोरी का कहते हैं, बट मैंने सेकंड हैंड फ़ोन लेके आता हूँ, कुछ अच्छा सा मिल जाए।
हम्म।
फिर मैंने यूट्यूब पे सर्च करा तो एक भी वीडियो नहीं आई। मैंने कहा यार ये चीज़ बड़ी सही है, क्योंकि मैं चीज़ बना के डालूंगा, यूट्यूब पे है भी नहीं तो वायरल हो जाएगी, कुछ यूनिक कंटेंट। मैं गया, मैंने पूरा कवर करा चोर बाज़ार ये वो, उस टाइम भाई एक भी वीडियो नहीं थी, मैंने सबसे पहले बना के डाली और भाई वीडियो वायरल हो गई। अभी ऐसे वायरल नहीं हुई तुरंत ही, मैं ना छः सात दिन बाद वायरल हुई। मैं एक दिन अचानक से जिम से आता हूँ, मेरा मोबाइल जैसी वाईफाई से कनेक्ट हुआ घर के, टंग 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 नोटिफिकेशन, मैंने भाई ये क्या हो गया भाई, एक दिन में पाँच लाख, फिर अगले दिन आठ लाख, फिर उसके मतलब मल्टीप्लाई हो रहे व्यूज़। मैं फ़ोन तो लाया नहीं क्योंकि मिले नहीं फ़ोन एज सच। फिर मैंने कहा यार ये चीज़ सही है, मैंने फिर कुछ यूनिक ही बनाया जाए। फिर मैंने मेरे अंदर और क्या टैलेंट है, फिर मेरे अंदर था भाई, मेरे को चलो पतंग उड़ानी आती है, गलियों में तो रहता था मैं, दोस्त ऐसे थे भाई, है ना, गली बॉय था अपन भाई। तो फिर मैंने कहा भाई पतंग उड़ा के डालते हैं भाई, वीडियोस बनाते हैं कि भाई how to fly a kite, cut a kite और ये वो, और लोग ना भाई वो वीडियोस वायरल हो गई भाई, क्योंकि ऐसी वीडियोस कोई बनाता नहीं था उस टाइम, व्लॉगिंग मतलब कोई करता भी नहीं था, बहुत गिने चुने एक दो यूट्यूबर ही थे जो करते थे व्लॉगिंग।
तो ये वायरल हो गई। मैंने कहा भाई इसी इसी कहते हैं व्लॉगिंग और इसी में घुसना भाई। फिर आ, मैं देखता रहा बाहर की यूट्यूबर्स को भी देखे, लोगन पॉल, जेक पॉल, फिर आइडिया लिया कि हाँ भाई इसमें थोड़ा और क्रिएटिव क्या कर सकते हैं, लोगों से आइडिया लिया, फिर बनाते गए। आज आज यहाँ है तुम्हारे भाई तो तुम्हारे सामने ये स्टोरी है भाई।
ग्रेट ग्रेट। तो जर्नी बहुत ही मुझे लगता है एक मिडिल क्लास बंदे के लिए एक जीरो से और आज मिलियन ऑफ सब्सक्राइबर होना बहुत ही एक टफ जर्नी रही होगी डेफिनेटली।
हाँ भाई भाई देखो पैसे से पैसे बनाना बहुत आसान है, बट ज़ीरो से पैसे बनाना ना भाई और इतनी जल्दी भाई बहुत टफ है भाई, बहुत टफ।
हम्म।
ये सीन है।
मैं भी देख रहा था नेट के ऊपर जो आपकी पहली वायरल वीडियो थी वो चोर बाजार वाली ही थी।
चोर बता दी थी लोगों को भाई अलग ही स्वाद आता है चोर लोगों ना भाई यूट्यूब पे ये भी चीज़ है कि लोगों को भसड़ देखना पसंद है।
हम्म।
कोई अच्छी चीज़ बता रहा है या कुछ सिंपल वीडियोस बना रहा है तो लोग वो देखते नहीं है।
अच्छा ये बात आप मानते हो कि लोगों को सिर्फ जो मैं कह दूं खराब कंटेंट बोलना या बेकार का कंटेंट बोलना, लोग बाग उसको ज्यादा इंटरेस्टेड लेते हैं?
हाँ बिल्कुल भाई। हम्म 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 लोग मेरे से देखो बोलते कि भाई तुम ऐसे वीडियोस क्यों बनाते हो, मेरा एक ही जवाब भाई तुम देखना ही ये चाहते हो। मैं भाई इतनी एनजीओ की हेल्प करता हूँ या इधर अच्छे कंटेंट बनाता हूँ ना मैं, तो कोई देखता ही नहीं उसको भाई, व्यूज़ ही नहीं आते।
हम्म।
अब फिर बताओ एक आर्टिस्ट है, आर्टिस्ट वही चीज़ बनाएगा जो पब्लिक सुनना चाहती है और देखना चाहती है।
हम्म। देखना चाहती है, राइट।
इसमें कोई मेरी गलती नहीं है भाई, ठीक है। अब या तो ऑडियंस ही ऐसी है भाई, वो देखना ही ये चाहते हैं मसाला,
हम्म।
है कि नहीं? ये सीन है भाई।
ओके सो बेसिकली मुझे दो तीन चीज़ें जो अभी बीच में Controversy काफ़ी हुई थी, तो वैसे तो आज आकाश साथ ही आया तो आकाश वाली की तो बात ही खत्म हो चुकी है।
हम्म हम्म हम्म, साथ <laughs> नहीं नहीं भाई ये ऐसे चलता रहता भाई, लड़ाई दो से आ रही।
बट मुझे मुझे पर्सनली जानना है बिकॉज मैंने भी काफ़ी वीडियो आपकी देखी है, तो क्या मतलब ये जानबूझ के किया हुई बातें थी या जनता के लिए Controversy थी या व्यूज़ के लिए किया था?
हम्म हम्म हम्म। भाई देखो Controversy क्या है, मतलब ऐसा सच क्या है, हमारी लाइफ ना पूरी यूट्यूब पे है।
हम्म।
अब हम लड़ते हैं तो यूट्यूब पे आ जाता है, कुछ होता है तो मैं तुरंत यूट्यूब पे डाल दूँ मेरे साथ वाले, और फिर क्या है, हम फिर बाद में रियलाइज़ करते हैं अरे हाँ यार ये तो गलत कह दिया। फिर हम ना पता है कैसे है, जैसे हमारी लड़ाई भी होगी ना हम यूट्यूब पे डाल देंगे, फिर पब्लिक समझाती है कि नहीं भाई तुम भाईचारे हो, हम कमेंट पढ़ते हैं, फिर हमारा दिल पिघल जाता है।
हम्म। हम्म।
मैंने छोड़ो यार मिल लेते हैं भाई है अपना, फिर मिल लेते हैं। फिर लोगों को ये लगता है भाई इतनी जल्दी कोई लड़ भी सकता है और मिल भी सकता है, ऐसे कैसे? बट हम ऐसी है भाई, हमारी लाइफ ही यूट्यूब बन चुकी है।
तो बट नहीं वो तो Controversy काफ़ी चली थी, आकाश भाई ने भी बोला था, आपने भी बोला था, बट इतनी जल्दी सुलझावा कैसे हो गया?
हम्म हम्म हम्म।
वो खुद से क्रिएट करी हुई Controversy थी या जेन्युइन जेन्युइनिटी थी उसमें?
भाई देखो वो जेन्युइन ही थी, हंड्रेड परसेंट जेन्युइन थी।
हम्म।
बट क्या है कि फिर मैंने एक टाइम पे सोचा, मैंने यार ठीक नहीं है, देखो अब इतनी छोटी दुनिया है, ठीक है, और किसी से दुश्मनी रख के या किसी से बैर रख के ठीक नहीं है, एक माफ़ी बोल मैं मांग लूँगा या वो मांग ले, कोई छोटा नहीं हो जाएगा माफ़ी से। फिर मैंने चलो छोड़ो ख़त्म करते हैं यार, क्योंकि देखो हेट मिलती है, अगर Controversy होती है ना तो हम अपने को भी हेट मिलती है, सामने वाले को भी हेट मिलती है, तो कोई फ़ायदा नहीं है उस चीज़ को रख के।
हम्म। मिलती है। बट ऐसी Controversy का एक क्रिएटर पे क्या इम्पैक्ट आता है, उसका माइंड पे क्या इम्पैक्ट आता है?
भाई देखो Controversy से दोनों चीज़ है, एक तो फेम भी मिलता है, हेट भी मिलती है, ठीक है, तो ये चीज़ है। मेरी मानना तो बेकार है भाई, अपना मेहनत करो और सिंपल चलो,
हम्म।
और आज तक इतनी Controversy हुई है, मैं तो भाई आज तक मैंने खुद खुद कुछ स्टार्ट ही नहीं करा है। अब वो आगे से आ रही है, फिर भाई अब मैं रिप्लाई ना करूँ तो मैं गलत बन जाता हूँ, समझ रहे हो?
हम्म।
तो वो रिप्लाई करना भी ज़रूरी बन जाता है। तो फिर मैं रिप्लाई करता हूँ, फिर सामने से रिप्लाई आता है, वो चीज़ धीरे धीरे बढ़ती चली जाती है, वो चक्कर पड़ जाता है भाई।
बढ़ती चली जाती है। आपने देखा होगा आपके काफी रोस्ट भी हुए हैं, हैं?
हाँ भाई, हाँ
तो रोस्ट को लेके क्या थॉट प्रोसेस है? बुरा लगता है?
भाई, भाई रोस्ट को देखो बुरा तो लगता है कि भाई देखो एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा ना, मतलब रोस्ट को ले देख के ना मेरे को ऐसा लगता है भाई लोग चिढ़ क्यों रहे हैं, मतलब खैर ठीक है एंटरटेनमेंट के लिए बना रहे हैं, बट इतना गंदा थॉट। जब मैं एक चीज़ सोचता हूँ भाई, जब मैं जीरो से स्टार्ट कर रहा था ना भाई, कोई एक एक बंदा हेल्प करने नहीं आया या एक किसी ने मेरे ऊपर वीडियो नहीं, जब व्यूज़ अगर मिलियन में आने लगे हैं मेरे या किसी भी क्रिएटर के, तो उस पर रोस्ट बनना चालू हो जाता है।
हम्म। हम्म।
मतलब जब बंदा जीरो है तो उसको कोई सपोर्ट करने नहीं आता, जब बंदा चढ़ जाता है तो उसको गिराने वाले हज़ार आ जाते हैं। और मैं ही नहीं, ये रोस्ट की भी ना एक स्ट्रेटेजी है, मैंने बहुत ऑब्जर्व करा है, जो बंदा हाइप में रहता है ना उसके रोस्ट बनते हैं।
हम्म।
अभी कोई व्लॉगर मान लो कोई टॉप पे आ गया तो उसके रोस्ट बना देंगे, क्योंकि उस बंदे के नाम पे व्यूज़ आ रहे हैं।
करेक्ट।
रोस्टिंग रोस्टिंग कल्चर भी ऐसे व्यूज़ पे काम करती है। कभी भी ऑब्जर्व करना, जिस बंदे के व्यूज़ नहीं आ रहे होंगे ना उसको कोई रोस्ट ही नहीं करेगा।
ये बात तो मैंने देखी है। बट आपको क्या लगता है लाइक रोस्टिंग एक कंटेंट है?
<laughs> भाई रोस्टिंग हाँ कंटेंट है भाई, लोग देख रहे हैं तो कंटेंट ही है भाई कि ठीक है देख के एंजॉय हो रहा है, अपना बढ़िया टाइम पास हो रहा है।
हम्म।
और वैसे एक तरीके से अच्छी भी है रोस्टिंग के भाई, एक जो क्रिएटर है ना उसको अपने नेगेटिव पॉइंट्स, जैसे मैं रोस्टिंग देखता हूँ ना, अपनी रोस्टिंग देख रहा हूँ तो मेरे को पता लगती है मेरी कमियाँ, क्योंकि भाई हर बंदा कोई परफेक्ट हो नहीं सकता, गलती हमसे भी होती है भाई। और सबसे ज़्यादा जो बंदा डेली व्लॉगिंग कर रहा है ना उसके फ्लॉज ज़्यादा सबको पता होंगे, उसकी कमियां सबको पता होंगी। अब जैसे आप podcast कर रहे हो, आपकी रियल लाइफ के बारे में लोगों को नहीं पता, तो आपको क्या बंदा रोस्ट करेगा आपके बारे में ही नहीं पता।
करेक्ट।
अब हम डेली व्लॉगिंग कर रहे हैं, ठीक है भाई, अब सुबह से शाम तक हम व्लॉगिंग कर रहे हैं तो ज़रूरी नहीं है हर बंदे से अच्छा ही बोलें, किसी से हम गलत भी बोल जाते हैं, बंदा ट्रैफिक में फ्रस्ट्रेटेड है तो कोई मिलने आया, ठीक है हाँ भाई कोई फ़ैन आया, हल्का से इग्नोर हो गया, लोग उसी पे ही चढ़ जाते हैं।
हम्म।
बट ये भी माइंड कंडीशन समझो भाई, बंदा सुबह से शाम तक व्लॉगिंग कर रहा है, क्या किसी चीज़ की बुराई लगी है कुछ होगी तो वो हो जाता है भाई। मेरे ख्याल से गुस्सा तो आपको भी आता होगा कभी ना कभी।
देखो गुस्सा तो यार ये तो नेचर है यार, ह्यूमन का नेचर है।
हाँ, वही है।
अच्छा मुझे एक चीज़ पर्सनली और जाननी है कि अ, जैसे आपका जो नेचर मैं व्लॉगिंग पे देखता हूँ, ठीक है, एकदम बिल्कुल खुला डुल्ला, एकदम वो जिगर के छल्लों वाला, क्या पर्सनल भी ऐसा ही है या पर्सनल बहुत शांत हो?
हम्म। हम्म। पर्सनली तो देखो मैं शांति हूँ, ज़्यादा मैं बोलता नहीं यार किसी से। मेरा आप नेचर देखोगे ना, मैं एकदम चुप में अकेला रहना पसंद करता हूँ।
हम्म।
और जब कैमरा आता है तो मेरा व्लॉगिंग ऐसा रहे, देखो रियल तो होनी चाहिए, बट मेरा ये रहता है कि थोड़ा ना उसमें एक्टिव रहो, कि सामने वाला देख रहा है मेरे को और मैं सुस्त सा व्लॉग बनाऊँ तो मज़ा नहीं आता।
हम्म।
तो उसमें थोड़ा एक्टिव मैं रहता हूँ कि सामने वाला मेरे को देख के बोर बोर सा फील ना करे।
ओके।
लाइफ में एक ऐसा फेस आया था जब निधि वन वाला जो Controversy क्रिएट हुई थी, जो वीडियो आपने बनाई थी, ऑल्दो आपने माफ़ी भी मांगी, मुझे नहीं पता किन लोगों ने देखा है, बट अगर नहीं देखा तो गौरव भाई ने सॉरी भी बोला था।
हम्म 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 सॉरी बोला।
यार देखो, आप गलती हर एक इंसान करता है, गलती करने के बाद माफ़ी मांग लेना, चलो एटलीस्ट रियलाइजेशन हो गई।
होगी।
बट आपने वैसे करने से पहले आपने उस वीडियो में ये भी बोला था कि मेरे को किसी ने किसी के कहने में मैं आ गया, तो क्या था एग्जैक्टली वो किस्सा?
हाँ। भाई सीन ऐसा है, मैं गया था अपनी अ, मेरी मौसी रहती है वहाँ गया था।
हम्म।
तो मेरे को ऐसा पता था ऐसे मंदिर है ये है वो है, बट उस टाइम ना मतलब हम बैठे हुए तो ऐसी बात हुई, दोस्तों ने बोला यार वहाँ व्लॉगिंग करते हैं ये है वो है, और जल्दबाजी में ना वो मतलब अचानक से आधे घंटे प्लान बना और हम आधे घंटे बाद चले गए। मैंने इतना डीप में नहीं सोचा भाई यार ये चीज़ गलत भी है या क्या इम्पैक्ट हो सकते हैं।
हम्म।
वो मेरे को जब मैंने यूट्यूब पे डाल दिया ना या फिर मैंने कमेंट पढ़े, मैंने हाँ यार ये तो मेरे से बहुत बड़ी गलती हो गई, ये तो मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई भाई।
हम्म।
फिर मेरे को भाई बाद में बहुत रियलाइजेशन हुआ यार, कभी कभी होता है ना यार आदमी कर देता है फिर बाद में उसको रियलाइज होता है यार मैंने गलत कर दिया, और मैं मानता हूँ कि वो मैं गलत था भाई, ये चीज़ नहीं करनी चाहिए थी। तो ये था भाई, बहुत पछतावा हुआ उसका मेरे को।
हम्म। बट उससे काफ़ी डिफेम तो हुआ हुए थे ना।
ये सीन भाई डीफेम हुआ भाई, और मैं तो ये कहता हूँ भाई आज भी किसी को बुरा लगा हो तो भाई मैं हाथ जोड़ के लिए माफ़ी माँगता हूँ भाई।
नहीं देखो भाई जी, वो तो डेफिनेटली इंसान ना गलतियों से ही सीखता है, और आपने भी उसके लिए सॉरी बोला है, पूरी ऑडियंस को सॉरी बोला है, जिनके लिए वीडियो बनाई थी उनके लिए भी सॉरी बोला है।
हम्म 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 हम्म।
तो मतलब पर्सनली कोई ऐसा नहीं था कि भैया मेरे को पर्सनली जाके वो सारी चीज़ें दिखानी है, है ना?
हाँ पर्सनली मतलब मेरे दिल में कोई ऐसी चीज़ नहीं थी।
हाँ।
वो किसी ने बोला तो मैंने कहा हाँ ठीक है कर देते हैं, फिर मैं बाद में यार क्या कर दिया मैंने यार।
हम्म। बट कैसा था उस समय का समय का फेस जब अरेस्ट हुए फिर गए, then कैसा था?
भाई देखो ऐसी अरेस्ट किया मतलब बेल तो मिल गई अभी ऑलरेडी ऐसी एक जो मेरे पेट का साथ सीन हुआ था, बेल तो मिल गई, बट वो चीज़ जब मैं कमेंट पढ़ता हूँ ना भाई, मेरे को सबसे ज़्यादा दुख उस चीज़ का कि भाई लोगों को बुरा लगा भाई, और मैं व्लॉगिंग करता हूँ लोगों को मतलब एंटरटेन करने के लिए, और कोई चीज़ मेरे से ऐसी हो जाए जो मैं लोगों को एंटरटेन नहीं उनको बुरा फील कर रहा हूँ तो भाई बहुत बुरा लगता है, और इनफैक्ट आज तक बुरा लगता है मेरे को।
हम्म। हम्म। पेट वाला सीन भी थोड़ा क्लियर करो, बिकॉज़ उस पर भी लोगों को बहुत सारी कंफ्यूजन है। तो मैं चाहता हूँ आज आप इस beyou के पॉइंट माध्यम से आप जनता तक ये चीज़ें पहुंचाओ।
हाँ यार ये चीज़ बड़ा आपने सही बोली, क्योंकि क्या है ना बहुत सारी चीज़ें मैंने क्लियर ही नहीं करी। उस टाइम सीन ऐसा था, मतलब मैं देखो लोगन पॉल और इन सबसे ना बहुत इंस्पायर था, तो मैं कंटेंट सर्च करता रहा था। तो मैंने एक लोगन पॉल की वीडियो देखी, मैंने कहा यार उसने भी सेम, उस पर भी मतलब सेम डॉग था, सेम पपी था, और मेरे पे भी। मैंने कहा यार ये चीज़ करते हैं, बट ना एक चीज़ वो जैसे उन्होंने करी ऐसी सेम मैंने करी, बट क्या है इंडिया में ना, ये आप भी मानोगे कि इंडिया में कुछ चीज़ें हैं जो बाहर के कल्चर से अलग है और कभी वो इंडिया में आ ही नहीं सकती, ठीक है।
हम्म।
बाहर वो करता है तो मतलब लोग वाह वाही करते हैं भाई क्या है, बट इंडिया में भाई लोग अलग ही चीज़ या अलग ही लेवल पे ले जाते हैं। ऑल्दो मैंने मतलब एक बहुत पूरा सेफ्टी के साथ करा था, सब करा था, बट क्या ही बोले भाई, लोगों को समझा नहीं पाया मैं या उस तरीके से मैं दिखा नहीं पाया, जो मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, ये चीज़ था भाई, क्योंकि बाहर के सारे यूट्यूबर्स करते हैं ये।
हम्म।
बाहर देखो बाहर का जो कंटेंट है ना वो कहीं ना कहीं डेफिनेटली हम कॉपी तो करते ही हैं।
हम्म।
आज podcast को देख लो हम भी तो कॉपी कर रहे हैं।
दूसरी चीज़ एक भाई देखो अब रणवीर सिंह का इतनी बड़ी Controversy हुई, बाहर के यूट्यूबर्स इतने वैसे फ़ोटोज़ डालते हैं, कुछ नहीं होता। अब रणवीर सिंह ने करा तुरंत एफआईआर हो गई, याद है वो वाला जो फोटो शूट था?
हम्म। हाँ हाँ I know photo shoot था।
हाँ तो ये चीज़ है। अब मैंने तो मान लिया कि भाई बाहर का कल्चर india में आए ना आए, बट अभी नहीं है फिलहाल।
नहीं india में भी नहीं है बट वो फोटो शूट वैसे वो तो अभी चलो लेटेस्ट का था बट अगर उससे पहले के अर्ली नाइन्टीज भी जाकर देखो तो नाइन्टीज के भी फोटो शूट पड़े हुए हैं इस तरीके के।
हाँ। हम्म, हाँ हाँ हाँ
वो तो डिपेंड करता है कि यार उस समय पे क्या सिचुएशन है कैसे आप उस चीज़ को ले रहे हो।
क्या सिचुएशन। तो वही है भाई, हमें ना लोगों के दिमाग से चलना पड़ता है, कब किसको कौन सी बात बुरी लग जाए किसी को कुछ नहीं पता भाई।
हम्म, अभी आपने एक चीज़ बोली थी कि जब कुछ नहीं था तब बहुत सारे लोग साथ थे जब धीरे धीरे आप ग्रो करते चले जाते हो तो कहीं ना कहीं पीछे लोग छूट जाते हैं।
हम्म हम्म छूट जाते हैं।
तो ऐसा कोई किस्सा है कुछ छूटे हैं या आज भी वो लोग साथ हैं जो पहले थे?
हाँ भाई। भाई देखो ऑलमोस्ट सारे ही चले गए भाई। देखो चीज़ ऐसा आती है कि आ, कि जब हम कुछ नहीं था ना भाई, देखो आदमी पे टाइम रहता है तो अपने दोस्तों को टाइम देता है। अब मैं अपने काम में बिजी हो गया, टाइम नहीं दे पाया, और चीज़ ना मतलब एक किसी ने फैक्ट बात बोली है और एक पिक्चर में भी डायलॉग है थ्री इडियट्स में कि जब मेरे साथ का दोस्त अगर फेल हो जाए ना मेरे को बहुत खुशी होगी, बट वो अगर फर्स्ट आ जाए ना तो दुख होता है भाई। ये बात भाई ये ट्रू है भाई।
हम्म।
तो वही सीन है भाई।
बट दोस्ती और यूट्यूब तो डिफरेंट होनी चाहिए ना।
भाई ये तो देखो मेरा है, अब सामने वाला ये चीज़ समझ नहीं रहा, अब जबकि मैंने सबको समझाई, बट ठीक है भाई अब क्या कर सकते हैं।
हम्म। बट आपकी क्या सोच है दोस्त होना जरूरी है स्पेशली पुराने?
भाई दोस्त होना क्यों भाई पुराने दोस्त और स्कूल के दोस्त तो भाई मतलब सबसे बेस्ट होते हैं। मेरे को खुद अच्छा लगता है। मैं कभी कभी भाई मैं इस टाइम यकीन नहीं मानूँ एक दोस्त है नहीं, और ना मैं दोस्ती करता आज के टाइम में।
हम्म।
आजकल का ज़माना भाई ज़रा ठीक नहीं है, तो अपना दूर से हाई हेलो रखो, वो चीज़ ज़्यादा बेटर है।
ग्रेट। तो अभी तक का जो सफ़र रहा है मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर का उसके हार्ड चैलेंजेस क्या थे कि यार ये वाला टाइम ना सबसे टफ था लाइफ का?
हम्म हम्म हम्म। सबसे टफ तो भाई यही है देखो, एक तो निधिवन वाला, फिर ये जो डॉग वाला, मतलब जो जो मेरे से गलती हुई है देखो अब मैं ना पूरा यूट्यूब में घुस चुका हूँ, तो मेरे से ये जो गलती होती है ना मेरे दिमाग पे, आप यकीन नहीं मानोगे, कोई क्रिएटर ऐसे बोले मैंने तीन साल से कमेंट ही नहीं पढ़े अपने, मैंने तीन साल से अपने कमेंट ही नहीं पढ़े हैं भाई।
हम्म। हम्म। बट जनता ये नहीं बोलती कि भाई ह- जनता को भी तो रिप्लाई चाहिए होता है ना।
भाई अब मैंने देखो है ऐसा रिप्लाई चाहिए होता है तो मेरी टीम है ना, मेरा एडिटर और ये जो कैमरामैन है, ये मेरे को देख के बता दे भाई क्या रिपोर्ट चल रही है, किस कंटेंट पब्लिक लाइक कर रही है, किस कंटेंट कंटेंट को है, किसको हेट कर रही है, या पब्लिक क्या देखना चाह रही है क्या नहीं।
हम्म।
भाई मेरे से ना मतलब मैं बीच में ना डिप्रेशन में आ गया था भाई, जब मैं देख रहा हूँ ना, और ये मेरे साथ ही नहीं मतलब हर क्रिएटर के साथ होगा, बंदा इतनी मेहनत लगा के कंटेंट बनाता है और नीचे पब्लिक हेट करे या कुछ उल्टे सीधे कमेंट करे, मतलब बुरा लगता है। और इनफैक्ट आप यकीन नहीं मानोगे मेरे चैनल में लड़कियां आती हैं भाई, लड़कियों के लिए इतने गंदे गंदे कमेंट भाई मेरे से पढ़े ही नहीं जाते भाई, और बिना मतलब के यार ना आप उस लड़की को जानते हैं ना कौन है क्या है भाई, वो किसी की सिस्टर है किसी की बेटी है भाई, तुम इतने गंदे कमेंट कैसे कर सकते हो भाई।
हम्म। हम्म।
अभी आपने बात करी डिप्रेशन की, एक वीडियो भी थी जिसमें आपकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी, इवन लोगों ने उस चीज़ का भी मजाक उड़ाया था, वो क्या था, रियलिटी क्या थी वो?
हम्म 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 मजाक उड़ा दिया भाई, सही बात है। भाई मैं इतना डिप्रेशन में चला गया था, आप यकीन नहीं मानोगे भाई, मैं अपने रूम से बाहर नहीं निकलता। मैंने तो इतना ट्राई कराया भाई क्विट कर दूं, बट मैं क्विट भी नहीं कर सकता क्योंकि भाई ये मेरा मेजर सोर्स ऑफ Income है, इसके अलावा मैं कुछ करता नहीं। भाई मैं समझ नहीं आ रहा भाई लोग हेट क्यों कर रहे हैं बीच में इतना हेट।
हम्म।
फिर मैंने कहा भाई मैंने कमेंट पढ़ना बंद कर दिया, मैंने कहा घर से बाहर नहीं जाना भाई, सो रहा हूँ तो दिमाग में यूट्यूब चल रहा भाई बंदा ऐसे क्यों बोल रहा है, वैसे क्यों बोल रहा है, क्यों लोग रोस्ट बना रहे हैं, इतना मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब रातों को नींद नहीं। आप एक बात बताओ, बंदा दो दिन तक सोया नहीं है तो किस कदर का हैंगओवर होगा दिमाग में, किस कदर की टेंशन होगी। तो भाई वो फेज़ बहुत बुरा था, बट फिर भी मैंने रिकवर कर लिया। मैंने ये चीज़ें इग्नोर करनी है, अपने काम से मतलब रखना है बस। और देखो हंड्रेड ये ना हम कितनी मेहनत कर लें, बट सामने वाले का नज़रिया ना, मतलब एक वही कहावत है कि फिर से मैं बोलूँगा कि आधे लोग देखते हैं कि आधा ग्लास भरा है, आधे बोलते हैं कि आधा ग्लास खाली है। तो हम हंड्रेड परसेंट फुलफिल किसी को नहीं कर सकते। और दूसरी चीज़ ये कि लोग मेरे से बोलते हैं ना, मैंने कहता हूँ भाई तुम यूट्यूब पे हनुमान चालीसा भी खोल लो, उस पर भी डिसलाइक है भाई। तो भाई ये दुनिया ऐसी है और क्या कर सकते हैं भाई।
बट क्या लगता है आपको कि ब- आपके कंटेंट को देख के आपको कुछ ज़्यादा ही हेट मिल रही है, ऐसा लगता है आपको?
भाई देखो अब तो फिलहाल एक भी हेट नहीं है, अब शांतिपूर्वक ज़िंदगी है, कुछ नहीं है अभी तो फिलहाल कुछ नहीं है। बट क्या है कि बीच में देखो डेली व्लॉगिंग में ना रहती है, और मेरे साथ नहीं, मैंने ना हर व्लॉगर को एनालाइज करा है, हर बंदा इस चीज़ से गुजरता है और भाई यही है, क्या ही बोलूँ मैं।
हम्म। बट वैसे डेली जो vlogs आप बनाते हो, डेली वीडियोस बनाते हो, उनके क्या क्या चैलेंजेस होते हैं और कितना इजी लगता है बनाना या कितना डिफिकल्ट लगता है?
भाई उसमें भाई देखो व्लॉगिंग लोग सोचते हैं ना आसान है। अब जैसे मैं अपना रूटीन बताऊं, मैं सो के उठूंगा ना, मैं डेली सर्च करता हूँ भाई क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, आधा घंटा एक घंटा तो मैं सोचता हूँ कि भाई क्या बनाऊँ, फिर मैं उसको शूट करता हूँ। फिर आधे व्लॉग तो मान लो शूट हो गए, आधी चीज़ें शूट ही नहीं हो पाती कि भाई वो गाड़ी नहीं है, फिर वो कहता भाई कल आ जाना आज बिजी हूँ, फिर इधर उधर ये वो, तो व्लॉग अटक जाता है। फिर शाम को फिर वो कंप्लीट होता है, फिर उसको एडिटिंग कराओ, भाई इतना दिमाग ख़राब होता है। मतलब एक ही व्लॉग को चार चार बारी देख के एडिट कराओ, भाई दिमाग में बस जाता है वो व्लॉग भाई, फिर उसको डालो, फिर उसके बाद फिर कमेंट पढ़ो, फिर उसको थोड़ा नेक्स्ट जो व्लॉग उसको और रिफाइन करो, तो एक टास्क है भाई ये बहुत बड़ा।
हम्म। अभी आपने बोला जैसे आप कमेंट्स नहीं पढ़ते हो, बट चलो मैं मानता हूँ कि कमेंट्स नहीं पढ़ते बिकॉज क्या ये ऐसा होता है कि बहुत सारे कमेंट्स आ गए या बहुत सारे लाइक्स आ गए तो बंदा सोचता है कि चलो ठीक है मैं कमेंट्स को इग्नोर, बट आपको क्या लगता है कमेंट्स इग्नोर करने चाहिए?
हम्म हम्म
बिकॉज जो नेगेटिव कमेंट्स है आप डेफिनेटली उनको इग्नोर करो, बट जो पॉजिटिव है बिकॉज कहीं ना कहीं या जहाँ पे आज आप हो, चलो मेरा तो अभी शुरुआत है, जनता की वजह से ही हम सारे लोग।
हम्म हम्म।
कल को वो देखना बंद कर दे तो हम कहीं भी नहीं है। तो मुझे आपको क्या लगता है, ये क्या थॉट प्रोसेस है कि जो पॉजिटिव कमेंट्स करते हैं उनको किस हद तक एक कनेक्टिविटी मिलनी चाहिए थ्रू क्रिएटर्स?
कहीं भी नहीं है। भाई देखो, इस मामले में तो मैं अपने आप को गलत बोलूँगा। सबसे पहली चीज़ क्या है कि भाई हर यूट्यूबर को अपनी ऑडियंस से कनेक्टेड रहना चाहिए, ठीक है? बट मेरा ना थोड़ा माइंडसेट है, जैसे आपको बताया मैं डिप्रेशन फेज से चल रहा हूँ, तो आ, मैंने इस चीज़ को अवॉइड ही करता हूँ।
हम्म।
मैं अपनी टीम को बोलता हूँ भाई आप ही रिप्लाई करो। इनफैक्ट मैं इंस्टाग्राम पे भी रिप्लाई नहीं, मैं खोलता ही नहीं भाई। मेरे दिमाग में मतलब ऐसी चीज़ है कि मैं ना मतलब एक जैसे आपने वो देखा पूरी शर्ट वाइट है बट उस पर एक धब्बा दिख जाता है ना, आदमी का दिमाग खराब हो जाता है भाई धब्बा क्यों है। तो मैं ना दस अच्छे आते हैं, ऐसा नहीं है भाई सारे हेट हैं, नाइन्टी फाइव परसेंट पॉजिटिव कमेंट है। जब वो पांच नेगेटिव आते हैं ना, मेरा दिमाग उसमें घुस जाता है कि भाई नेगेटिव आए क्यों, मैंने इतनी चीज़ अच्छी बनाई, इतना खुश करने के, लोगों को एंटरटेन करने के, नेगेटिव आए क्यों।
हम्म।
मैं फिर उस चीज़ में सोचने लग जाता हूँ, एक एक घंटा सोचता हूँ मैं। एक होता है ना डीप थिंकर बंदा, मैं उस टाइप का बंदा हूँ।
हम्म।
इस चीज़, ये मेरी नेगेटिव पॉइंट ही मान लो इस चीज़ को।
यार देखो, ये सबकी अपनी परसेप्शंस के ऊपर डिपेंड करता है।
हम्म
आपने बोला डिप्रेशन, ठीक है, चलो आप नेगेटिविटी को आप अपने ऊपर ले गए बहुत ज़्यादा, जो मुझे लगता है।
हम्म
बट अगर मैं पूछूं लाइफ को किस तरीके से लेते हो आप?
लाइफ को लाइफ को तो भाई मैं पॉजिटिव ही लेता हूँ, ऐसा सच ऐसा कुछ नहीं है, अपना चिल करता हूँ। और जब मैं डेली पार्टी करता हूँ, ठीक है, अपने दोस्तों के पास चले आऊँगा, पार्टी करता हूँ, वो व्लॉग बनाता नहीं ताकि माइंड स्टेबल रहे थोड़ा, और ट्रिप मारता हूँ, मैं वो खुशी मिलती है ट्रिप से।
हम्म।
और अपनी मतलब जब मैं पर्सनल बैठता हूँ ना मतलब दोस्तों के साथ, मैं यूट्यूब के बारे में सोचता नहीं भाई।
हम्म।
ये सीन है, यही चिल है भाई मेरा। बाकी इतना ही टाइम मिलता भाई, एक दो घंटे इसमें कितना ही चिल कर लेगा बंदा।
<laughs> बट आपको क्या लगता है आने वाली जनरेशन पे यूट्यूब इम्पैक्ट क्या डाल रहा है?
ये सीन भाई नेगेटिव इम्पैक्ट डाल रहा है भाई।
कैसे?
देखो जो अच्छे कंटेंट बनाने वाले बंदे हैं ना, वो बहुत कम है, ठीक है। और दूसरी चीज़, ये जो एल्गोरिदम है ना यूट्यूब और इंस्टाग्राम का, ये ची, ऐसी चीज़ें प्रमोट कर रही है ना शॉर्ट्स और इन सब के थ्रू, जो चीज़ नहीं करनी चाहिए, समझ रहे हो?
हम्म, ऐसा है।
हम्म, हाँ हाँ, मैं अपने आप यकीन नहीं मानोगे, मेरे व्लॉग में एड्स ऐसे चल रहे हैं। पहले यूट्यूब ना मतलब येलो डॉलर कर देता, अगर हम कुछ भी आ, कुछ गन का टाइटल लिख रहे हैं या कुछ वैसा लिख रहे हैं, बॉम्ब या ब्लड ये सब, तो येलो डॉलर।
हम्म।
अब यूट्यूब ऐसी चीज़ प्रमोट कर रहा है या ऐसे एड्स डाल रहा है जो थोड़े वल्गर टाइप है, समझ रहे हो?
हम्म।
इंस्टाग्राम भी ऐसी वल्गैरिटी को प्रमोट कर रहा है।
करेक्ट करेक्ट.
अब वो ही बंदा स्क्रॉल कर, या आप यकीन नहीं मानो, मैं गाड़ी में बैठ के जाता हूँ तो मैं देखता हूँ ना, लोग मोबाइल लगा लेते हैं, शॉर्ट्स खोल लेते हैं और स्क्रॉल डाउन करते रहते हैं, और दस में से नौ तो वल्गरी वो आते हैं, रील या शॉर्ट्स।
ओके. तो आप YouTube पे क्या कंज्यूम करते हो या देखते ही नहीं हो?
मैं भाई एज सच यूट्यूब बहुत ही कम खोलता हूँ, बहुत ही कम। व्लॉग इनफैक्ट मैं अपना व्लॉग भी नहीं डालता, बट खोलता हूँ, बट मैं अच्छी चीज़ देखता हूँ। जैसे जो बंदे नॉलेज देते हैं या फिर दुनियादारी में क्या चल रहा है, या जो बंदे अच्छे व्लॉग्स बनाते हैं, अच्छे व्लॉग्स बनाने वाले भी बहुत हैं भाई व्लॉगर, तो वो चीज़ें देखता हूँ।
हम्म।
बाकी तो ऐसा कुछ है नहीं यूट्यूब पे।
तो नमस्ते आंटी कैसे हो आप?
नमस्ते, बस बढ़िया।
हाँ?
नमस्ते आंटी जी।
अरे
<laughs> तो क्या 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 लगता है आज गौरव भाई को देख के कि कहाँ से स्टार्ट किया था कहाँ आ गए?
है
आपका आपका कितना रोल है इस इन चीज़ों में?
है मेरा दो
हम्म।
हंड्रेड परसेंट है।
हाँ?
हंड्रेड परसेंट हम दोनों का हाँ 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 बिल्कुल माँ तो माँ
माँ तो माँ होती है।
ये तो भाई
होती है।
कभी चपेट वपेट लगाते हो आप? जैसे गलती वलती इन्होंने काफ़ी करी है।
हम्म, बिल्कुल
बहुत
हैं? खूब
बिल्कुल
बहुत।
खूब तो खूब कुटाई होती है।
बिल्कुल।
इन ये वैसे नहीं मारती मेरे को कि भाई गलती क्यों कर दी तूने, ये वैसे मारती है घर में कोई मैं परेशान करता हूँ मैं जब ये डॉलर के साथ खेल रहा हूँ है ना, भाई से मजे ले रहा हूँ, भाई से लड़ रहा हूँ, तब मारती है बेलन फेंक।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। जनता डिमांड कर रही है कि आंटी का अलग चैनल खोल के दे दो हैं?
भाई मैंने भी यही बोला, परसों भी यही बोला, मम्मी आप अलग व्लॉगिंग करो, आप आप बड़ी फनी हो मम्मी, आप करो आप।
हाँ। आप बताओ यूथ को कुछ गाइडेंस दो कुछ मैसेज थ्रू करो इस podcast के थ्रू कुछ बोलो।
हाँ बताओ कुछ।
मैं मैं जनता को बोलना चाहूँगी कि गौरव ने जितनी स्ट्रगल करी है उनके बच्चे भी है ना ऐसी मेहनत करें। हम कहाँ थे और आज कहाँ पहुँचे हैं, सब जनता की मेहनत, अपनी मेहनत और जनता का सपोर्ट है।
हम्म।
तो भाई मेरा तो यही मानना है पेरेंट्स को ना हमेशा साथ रखो, ये एक तरीके से ब्लेसिंग्स है भाई, समझ लो आप अपने काम में अपनी ब्लेसिंग्स को लेके जा रहे हो। मेरा तो यही मानना है भाई, इसलिए साथ रखो। हैं भाई क्या बोलती हो?
बिल्कुल साथ रहना चाहिए।
तो आप अपने कुछ एक्सपीरियंस शेयर करो क्योंकि आप तो हर व्लॉग में तो आप दिखते रहते हो तो कभी बोर नहीं होते कि हर हर बात पे कैमरा उठा लेना?
मैं नहीं, मुझे खुशी होती है इसके साथ काम करने में, मुझे खुशी होती
अरे
ए रहन
है।
वाह!
दो यार, कसम से भाई कितना झूठ,
अरे तू
सच्चाई सच्चाई बताओ सच्चाई।
सच्चाई।
नहीं नहीं रियल है
हाँ।
थक जाती हो, देखो मम्मी थक जाती है, कहती है मैं सो रही हूँ अभी, सोने के बाद बना लियो।
हम्म। हम्म।
मैं जिद करता हूँ मम्मी अभी बनाओ अभी बनाओ, तो मम्मी थोड़ी परेशान हो जाती है, बट ठीक है कोऑपरेट कर लेती है, है कि नहीं?
हम्म।
नहीं नहीं, मुझे अच्छा लगता है, मैं दिल से भी करती हूँ इसके साथ काम, दिल से
ये तो है भाई,
तो अभी बहू हम्म।
करती हूँ। देखो ज़बरदस्ती एक दिन करा लेगा, दो दिन करा लेगा, फिर तीसरे दिन तो मैं गुस्सा हो जाऊंगी ना,
हाँ करा लेगा। हाँ।
ये तो है।
तो मेरे को खुशी होती है इसके साथ काम करने में।
चलो हाँ
तो vlogs में भाई के इतने सारी लड़कियाँ आती हैं तो कुछ सिलेक्शन चल रहा है बहू सिलेक्शन या शादी वादी का कोई सीन?
हम्म हम्म नहीं नहीं, वो व्लॉग वाली लड़कियों से तो बिल्कुल नहीं चल रहा।
ओके।
बाकी मैं अपने लिए पर्सनल इसकी इस साल सोच रही हूँ कि शादी कर दूँ।
ओके तो गौरव भाई बाकियों का तो कट गया पत्ता।
कट गया भाई।
हाँ।
यार इतनी बढ़िया बढ़िया लड़कियां लाया हूँ, बेचारी को उम्मीद है अम्मी ऐसे क्यों कर रही हो यार।
अरे अरे कोई नहीं, तेरे लिए तेरी मम्मी लाएंगी ना,
चलो ठीक है भाई,
और जो मम्मी लाएगी वो सबसे बेस्ट है भाई
वो
सबसे बेस्ट हो।
हाँ?
सबसे बेस्ट होगी और क्या।
देखो कहने को है बट कितनी बेस्ट निकलती है नहीं निकलती।
अरे फ़ायदा है भाई कल को अगर बेस्ट नहीं मिलेगी तो आप ब्लेम तो कर सकते हो ना।
हाँ इसी मारे इसी मारे मैंने कहा मैं नहीं ला रहा हूँ, आप लाओ, ताकि मैं आप आप ही के साथ छोड़ के मैं अलग चले जाऊंगा मैं पहाड़ों में।
आप लो। अलग चले जाओगे। तो आपको इनकी सबसे मोस्ट इरिटेटिंग हैबिट क्या लगती है कि जिससे आप बिल्कुल परेशान हो जाते हो कि गौरव तूने तो तंग करके फेंक दिया?
कोई नहीं।
कुछ ऐसी हैबिट है इनकी या
हम्म
बताओ।
नहीं?
हम्म, इसकी मुझे तो अभी तो कुछ ऐसी लगी नहीं।
अरे यार होगी तो सही
हाँ है
होगी।
होगी यार, बताओ ना।
ये रात को है ना जगता है, दिन में सोता है।
ये तो यूट्यूबर सारे यूट्यूबर यही करते हैं।
देखो।
तो मैं इसे कहती हूँ टाइम से सो जा, टाइम से जग जा।
हाँ।
मम्मी कहती है भाई तू रात को तीन तीन चार चार बजे तक आता है। मैंने कहा मम्मी ये आजकल का ये ट्रेंड ही है।
हम्म।
रात भर लैपटॉप में कंटेंट देखता रहता है, क्या करना है सुबह, क्या करना है।
हम्म।
मैंने कहा इतनी मेहनत करेगा, अपने शरीर के लिए भी समय निकाल, अपना ध्यान रख, है।
ये सब करते हैं मम्मी यार समझा करो कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है और हमने नींद त्याग दी अब।
वो तो सही है, पर है ना लिमिट से ज़्यादा भी है ना, अपने शरीर का पहले ध्यान रखो, जिसके लिए तुम मेहनत कर रहे हो वो
हम्म। ध्यान रखो।
हम्म।
स्वस्थ रहना चाहिए ना शरीर।
चलो आप बढ़िया खाना खिलाया करो।
एक अ, सवाल था मेरा ये कमेंट्स बॉक्स में से ही मैंने निकाला था।
हम्म।
बिल्कुल।
ब- जब आपने बाइक भी गाड़ी भी सब बेच दी थी प्रॉपर्टी को लेके तो उसमें लोगों ने काफ़ी चीज़ें नेगेटिव भी बोली थी।
हम्म। हम्म।
तो वो एक बार आंटी आप बताओ किस्सा कि वो क्यों किया था और किस लिए किया था?
वो देखो, वो उस बात में बिल्कुल सच्चाई है। वो हमने प्रॉपर्टी ली थी तो देखो गौरव यूँ कहता है कि मेरा पहला सपना है मम्मी पापा को लेके घर देना। वो पब्लिक ने बहुत गलत बोला था।
हम्म।
आज भी ये पता है अपनी छत के लिए जितनी मेहनत कर रहा है ना, जितनी हो सक रही इतनी मेहनत कर रहा है ये।
तो रो क्यों रही हो?
अभी भी पता है यूँ कह रहा था कि मम्मी मैं टियागो बेच देता हूँ, छत के पैसे देने।
नहीं नहीं रोने माँ है ना भाई।
तो वो सब है ना जनता बोलती है, वो
हम्म।
नहीं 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 रोना नहीं
सब गलत बोलती है।
हाँ।
रोना नहीं मम्मी।
नहीं देखो
नहीं नहीं रोना नहीं।
कोई ना।
ये तो घर की बात है, ये तो हम ही जानते हैं ना कि हम कैसे कैसे करते हैं।
हाँ हाँ।
तो ठीक है, अगर आप भी है ना होते उसकी जब मेरी जगह होते तो शायद आप भी है ना यही करते कि अपना कुछ बेच करके कुछ पाते। ठीक है, इसने हायाबुसा बेची, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, पर है ना मैंने कुछ अपने मन को समझाया कि देखो
हम्म।
भाई देखो ये तो प्रॉपर्टी का ये बोलूँगा आज तक भी मतलब बहुत भाई बहुत बड़ा उसका अमाउंट देना देना है मेरे को।
जबकि जनता को तो हमारा सपोर्ट करना चाहिए कि चलो ठीक है ना
हम्म हम्म,
तो अभी उसमें चल रहा हूँ।
भाई इतनी मेहनत करे घर की वजह से।
अभी तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं अपनी थार और भेज दूँ। भाई पहले वो चीज़ चुकाना ज़रूरी है
बिल्कुल
तो मैंने कहा थार मत
है ना?
गौरव भाई बिल्कुल।
बेचे अभी, थार है ना लोन पे, थार मत बेचे।
हाँ।
तो मैं अभी यही
हम्म
तो इस वजह से ना तो कुछ है ना जनता जनता हमारे लिए गलत भी सोचती है, बट हम इतने गलत होते नहीं हैं।
प्लानिंग कर रहा था आजकल कि थार बेचूँ नहीं बेचूँ।
हम्म।
ये सीन है भाई ज़िंदगी में बहुत दुख है मेरे भाई। दिखती आसान है।
कोई नहीं भाई आपके पास तो साक्षात
देखिए हम हम हाँ
भगवान है।
भगवान आपके साथ रह रहे हैं क्यों-
अरे नहीं कोई नहीं।
सही बात है।
तो कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है।
मैं इतना नहीं सोचता मम्मी
हम्म।
इस वजह से पता अगर ये रात को कहेगा ना दो बजे मम्मी हमें वहाँ पे ब्लॉगिंग करने चल रहा है, तो मुझे खुशी होती है कि मैं चलूँगी,
सोचती है।
हम्म।
क्योंकि माँ से अच्छा दोस्त कोई नहीं हो सकता, हकीकत है ये,
सही बात बोली।
ये तो है ये तो है डेफिनेटली है।
है ना। इस इस बात में कितनी सच्चाई है मैं जानती हूँ, और मैं भी यही यही बताना चाहूँगी जनता को कि माँ से अच्छा दोस्त कोई नहीं हो सकता।
बिल्कुल। हम्म।
माँ का कोई स्वार्थ नहीं होता, कभी कोई स्वार्थ नहीं होता है।
हम्म।
कमाएगा ठीक है, इसकी फैमिली होगी, उनके लिए होगा, वो खुश रहेंगे। मेरे को तो सिर्फ प्यार चाहिए, बच्चे मुझे प्यार देंगे मैं उसमें खुश हूँ, मुझे इज्जत देंगे।
बस माँ को यही बिल्कुल हाँ।
हाँ ये है कि आज है ना ये एक सेलिब्रिटी बना, मुझे इज्जत मिलती है, प्यार मिलता है, मुझे खुशी होती है।
हम्म कैसे कहते हैं सब गौरव जोन की मम्मी आ जा रही है कैसे बोलते हैं?
हाँ आके
हाँ ऐसे ही बोलता भाई सुबह से भीड़ लगी रहती है घर में।
हाँ,
मैं घर में आके बात करी थी, अभी कोई गाड़ी लॉन्च हुई थी है ना, मैंने ही करी थी, मेरे से ही करवाई थी। मैंने कहा गोलू तेरी वजह से मुझे कितनी इज्जत मिलती है, देखो वही चीज़ पाँच पाती मैं और क्या है।
अरे वाह वाह गौरव भाई ये तो बात बहुत बढ़िया है माँ को माँ
अरे भाई ये ये जो फीलिंग है ना।
हम्म।
और ये फीलिंग भी ना माँ के वर्ड से आ रही है।
हाँ। भाई ये नेक्स्ट लेवल फीलिंग है।
पैसा तो देखो हर कोई कमा लेता है, ठीक है, इज्जत और प्यार हर कोई नहीं कमा सकता, ठीक है, वो चीज़ कमाना बहुत बड़ी चीज़ है।
बिल्कुल। इज्जत। क्या बात है क्या बात तो आपको जब कैसा लगता है जब लोग बाग गौरव को कुछ भी कमेंट्स करते हैं बिकॉज़ बहुत सारी कंट्रोवर्सीज हुई थी ठीक है?
हम्म।
कुछ लोगों ने ये भी बोला controversy किंग GAURAVZONE को बना दिया।
हम्म।
कैसा लगता है आपको? तो आप
वो मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ ना उस दिन मेरे सर में दर्द हो जाता है, मैं कमेंट्स पढ़ना पसंद नहीं करती क्योंकि हम मेहनत करते हैं, ठीक है, कभी कभी हमसे गलती भी हो जाती है, जैसे गौरव ने बताई थी मुझसे एक आध ब्लॉग में गलती हो गई,
हाँ।
हम्म
वो गलती हम जान के बिल्कुल नहीं करते।
हम्म।
अभी हमारा पेट है तो मैं लगता है मैं अपने उसके डॉलर के लिए ऐसा कर सकती, वो मेरा तीसरा बेटा है वो,
हाँ।
सही बात है भाई।
हम्म,
भाई उसको बहुत प्यार से रखते हैं।
पर उसका है ना आज भी दुख होता है कि देखो हमने क्या सोचा था और क्या हो जाता है। ठीक है, अच्छा भी दिन आता है बुरा भी दिन आता है, जब अच्छा हमने देखा है तो बुरा भी देखते हैं।
बिल्कुल चलो।
मम्मी यकीन नहीं मानो उसके चक्कर में मेरे को पेल देती है।
पर है ना जब जब है ना
हाँ मैं उससे मज़े लेता हूँ, मैं थका हुआ आता हूँ उसके साथ खेलने में ना अलग ही सुकून मिलता है।
हाँ।
तो मैं उसके साथ खेलता हूँ, उसको भगाता हूँ, उसके पीछे भागा। तो मम्मी मेरे को तकिया फेंक के मार दी, उसको परेशान मत करो, उसको सोने दे, वो दिन भर जगह है।
हम्म।
तो ऐसा प्यार है।
तो चलो बुरे लोगों को कर देते हैं साइड अच्छे लोगों को क्या बोलना चाहोगे आप?
हम्म, साइड हाँ। हाँ।
अच्छे लोगों को यही बोलना बोलना चाहूँगी कि भाई गौरव ऐसी मेहनत कर, जो तुम देखना चाहते हो वो बताओ क्या देखना चाहते हो, बाकी हमसे हैं।
हम्म। बना रहे। मैं बोलता हूँ भाई मम्मी को ना इतना वो नहीं है कैमरे का, मम्मी को ज़्यादा बोलना नहीं आता।
हम्म।
तो भाई जो चाहने वाले हैं ना भाई, उनको मैं एक दिल से शुक्रिया अदा करूँगा भाई, मतलब एक बंदे की ड्रीम पूरी करी है तुम लोगों ने भाई। तो जो मैं सोचता था आज वहाँ मैं हूँ और भगवान करे कि आपको और एंटरटेन करने की पावर दे मेरे को भगवान, तो बहुत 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 थैंक यू है यार आपको।
बच्चे बहुत प्यार देते हैं, बच्चे दिल के सच्चे होते हैं,
हम्म।
यार आप यकीन नहीं मानोगे भाई, इस कदर प्यार करते हैं ना भाई, घर आके रोते हैं यार, बंदे गिर जाते हैं, रो रहे हैं भाई, उनके देख के आंखों में मेरी आंसू आता है।
बहुत प्यार मिलता है, बच्चे तो रोने लग जाते हैं।
अभी रिसेंटली मैं एक बच्चे के रात को बारह बजे सरप्राइज करने के भाई आंखें नम हो गई, रो गया वो भाई।
हम्म।
वो जो प्यार है ना भाई, मैं देखता हूँ आजकल लोगों पे अपने माँ बाप के लिए टाइम नहीं है, अपने दोस्तों के टाइम नहीं है, और किसी के लिए वो रो रहे हैं, इतना सोच रहे हैं भाई, किस कदर प्यार करते होंगे भाई। मैं तो वो सोच के ही हैरान हूँ।
तो नहीं उन्हीं लोगों के लिए आपको आगे करना है। उन्हीं लोगों के लिए करना है।
हाँ बस उन्हों के लिए करना है, करते हैं।
जो नेगेटिविटी है उसको कर दो साइड है ना?
साइड
और आपके साथ तो माँ है तो और क्या ही चाहिए मेरे पास माँ है, हाँ।
भगवान है। <laughs> सही बात है भाई।
हाँ और क्या,
तो भाई इतना सारा डिस्कशन हो गया है?
हम्म हम्म, बता दिया
मदर ने भी काफ़ी कुछ चीज़ें बता दी। तो कैसा लग रहा है आपको आज ये podcast शूट करके? कैसा लग रहा है?
भाई। podcast ना मैं खुद चाहता था एक ढंग का podcast हो, क्योंकि ये चीज़ मैं अपने चैनल पे बताता ना तो लोग इतना सीरियस नहीं लेते हैं, तो वो सोचे एज अ व्लॉग चल रहा है क्या है क्या नहीं। बट अब मैं आपके उस पे चैनल पे podcast में आया तो लोग मतलब पूरे मेरे नेगेटिव साइड पॉजिटिव साइड सब जानेंगे, लोग समझेंगे मेरे बारे में।
हम्म।
क्योंकि ना लोगों ने एक अजम्पशन बना ली, बहुत से लोग मेरे से मिलते हैं, कहते हैं भाई आपका रोस्टिंग वीडियो देखा था, वहाँ से हमने आपको जाना, आपके दिमाग की, आपकी जो इमेज है ना हमारे दिमाग में नेगेटिव ही बनी हुई, क्योंकि जो नेगेटिव हमें दिखाई गई। हम आपसे मिले हैं ना तब आपके बारे में पता लग रहा है आप कैसे बंदे हो, क्योंकि भाई जब तक आप बंदे से मिलोगे नहीं, उसके बारे में नहीं आओ, कैसे जज कर लोगे भाई। तो ये चीज़ मेरे को अच्छा लगा, क्योंकि मैं स्टार्टिंग से सोशलाइज भी नहीं हुआ ना ज़्यादा, मैंने कोलैब करे ना कुछ, अपने में ही रहना पसंद है मेरे को। बट अब मैंने सोशलाइज होना थोड़ा चालू करा है ताकि लोगों को पता चले कि भाई मेरी कैसी पर्सनैलिटी है, मैं कैसा हूँ रियल लाइफ में। तो ये मतलब अमेजिंग एक्सपीरियंस था भाई, और थैंक यू सो मच कि आपने मतलब बुलाया और मेरी बातें लोगों तक रखी।
नहीं नहीं थैंक यू तो मेरे को बोलना है क्योंकि मैं भी आपको काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहा हूँ।
हम्म हम्म
वो तीन चार साल से मैं देखता हूँ। जब आपकी वो थार आई थी ना वाइट कलर जब आप उसको रैप करा के आए थे तब से मैं देख रहा हूँ आपको।
हम्म वाइट कलर वाला हाँ। अरे सो नाइस ऑफ यू भाई।
<clears throat> तो मेरे को लगा क्योंकि जैसे मैं वीडियो में होता है ना <clears throat> कि कमेंट्स नेगेटिव्स आ जाते हैं तो मुझे लगा कि यार गौरव भाई से एक बार बात करनी चाहिए क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये बंदा ऐसा कर सकता है।
हम्म हाँ हाँ। ऐसा कर सकता, सही बात है।
क्योंकि जो बंदे ना आपको शुरू से देख रहे हैं ना उनको पता है कि गौरव कैसा है।
कैसा हाँ हाँ बिल्कुल सही बात बोली आपने।
तो मैं ये चाहता था कि गौरव भाई आए शूट पे और वो अपनी नेगेटिविटी जो लोगों ने फैला रखी है जानबूझ के वो उसको क्लियर करे।
हम्म हम्म क्लियर करे।
और वो क्लियर सिर्फ़ इसलिए नहीं कि हमको दिखाना कि भैया हम अच्छे हैं, नहीं, जो चीज़ गलत है सो गलत है।
हम्म हम्म
और ये चीज़ मुझे लगता है इस podcast से आई थिंक लोगों तक पहुँच चुकी होगी।
होगी भाई, सही में भाई समझो भाई, देखो बोलते हो ना गाड़ी, भाई गाड़ी मैं कल लिया हूँ भाई, वो तीन चार करोड़ का जो मैटर है भाई, पहले वो तो निपटा लूँ मैं, पहले घर जरूरी है कि नहीं है यार दोस्तों।
भाई बंदा एग्जैक्टली, भाई बंदा इतनी मेहनत कर रहा है और रही बात थंबनेल की या कंटेंट की, भाई डेली व्लॉगिंग के लिए कोई भी ऐसा बंदा है ही नहीं व्लॉगर की डेली कंटेंट लेके जनरेट कर ले। वो जो जो करता है वो वो आपको दिखाता है। तो मेरी तरफ़ से मैं सच बता रहा हूँ कि भाई को जितना हो सके ना उतना ज़्यादा सपोर्ट करो।
थैंक यू. और मेरे भाई को भी करो यार, ये मतलब बहुत देख रहा हूँ मैं कितनी स्ट्रगल है भाई podcast में भी भाई,
<laughs> है स्ट्रगल तो है।
कुछ चीज आसान नहीं है भाई इस दुनिया में, ये कह रहा हूँ।
हम्म। अब एक लास्ट मैसेज जो आपके सब्सक्राइबर जो आपको प्यार करते हैं उनके लिए कुछ एडवाइस, कुछ सजेशंस, कुछ भी जो भी आप बोलना चाहो एक मैसेज थ्रू कर दो।
देखो देखो दो तीन चीजें मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा फास्ट फास्ट। सबसे पहले ना भाई यूट्यूब पे आप देखते हो ना, अच्छी चीजें देखा करो, जिससे आपको ना दस मिनट बाद आपको लगे हाँ मैंने ये चीज़ गेन करी। फालतू की चीज़ें ना भाई हटा दो, स्क्रॉल कर करके ना आपका टाइम खराब हो रहा है, उससे कुछ सीख नहीं रहे। दूसरी चीज़ भाई अपने माँ बाप को पूछो। मैं इतने लोग बोलते हैं, मिलते हैं भाई हमारे साथ ये स्कैम हो गया, क्या करे क्या करे। मैंने तुमने अपने माँ बाप को बताई भाई ये बात? दोस्तों को बताओगे शायद वो एक तरीके से फ़ायदा भी उठा लें और ना उठाएं अगर सही दोस्त हो सही गाइड। बट माँ बाप ऐसी चीज़ है ना भाई, तुम्हें दो थप्पड़ तो जरूर मारेगा, लेकिन तुम्हें फिर मौत के मुंह से भी निकाल के लाएगा भाई, माँ बाप ऐसी चीज़ें, ठीक है।
हम्म। करेक्ट।
तो ये, और तीसरी चीज़ कि भाई कोई भी आदमी कुछ भी बन सकता है। मेरे घर वाले कहते हैं भाई इतनी मेहनत मत कर, मम्मी मैं कहता हूँ मम्मी देखो गरीब पैदा होना हम हम डिसाइड नहीं कर सकते, बट अंबानी हम क्यों नहीं बन सकते भाई, किसने हमें रोका? दो पैर दो हाथ हैं हम पे भाई, खूब मेहनत करो, कहीं भी जा सकते हो तुम लोग। बस यही चीज़ है सो अच्छी सोच, ये सोचना और जो पॉजिटिव थिंकिंग है ये काया बदल देगी तुम्हारी, जैसे आज भगवान ने मेरी बदली है तो तुम्हारी भी बदल जाएगी।
हम्म सिर्फ़ सोच डेवलप करनी है अपनी।
ये मैसेज है और ऐसी सपोर्ट करते रहो। लव यू, थैंक यू
मेरे बारे में भी कुछ बोल दो।
भाई, सपोर्ट करो भाई को। और भाई मैं देखता हूँ भाई, मैंने इनका रिसेंटली चैनल देखा, बहुत से लोगों के बारे में जानने को मिलता है, एक उनकी अच्छी साइड भी जानने को मिलती है और उन पता लगता है कि हर बंदे की लाइफ में ना स्ट्रगल है भाई, और जो हम सिर्फ ऐसे ही जज करते हैं। बहुत से यूट्यूबरों के बारे में मेरी भी मतलब सोचता था हाँ भाई ठीक है इसकी लाइफ तो ईजी होगी भाई, बट जब इनके podcast में मैंने देखा ना भाई यूट्यूबर्स की, हर आदमी की लाइफ में स्ट्रगल है, चाहे वो गरीब है अमीर है, डजेंट मैटर गाइस, हर आदमी की लाइफ में स्ट्रगल है।
हम्म।
उस स्ट्रगल को देखो, जानो और हर बंदे से कुछ ना कुछ सीखो, जैसे कि मैं भाई से सीख के जा रहा हूँ।
करेक्ट। तो अरे नहीं नहीं <laughs> ऐसी बात नहीं है, but thank you so much आपने टाइम दिया।
ठीक
और अपने सब्सक्राइबर को बोल दो आप कि मेरा भी चैनल सब्सक्राइब कर लेना जाके।
भाई, सब्सक्राइब करो क्योंकि ऐसे अमेजिंग अमेजिंग कंटेंट लाते रहेंगे।
हाँ।
सीखो, कुछ सीखने को मिलेगा। इनका चैनल अच्छा है भाई, एक एजुकेशन ही मिलेगी आपको अच्छी। तो सपोर्ट करो, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो भाई कि भाई ऐसा भी कुछ चल रहा है इंडिया में।
हम्म करेक्ट।
<laughs>
तो चलो गाइस करते हैं इस podcast को यहीं पे ख़त्म। मिलते हैं आपको नेक्स्ट podcast में। और अगर ये वाला podcast देखते देखते आप यहाँ तक आ गए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करे बगैर मत जाना। Love you, bye bye, thank you Gaurav भाई।
bye. Okay bye, love you.
Okay thank you.